फिटकरी के 10 चमत्कारी फायदे दोस्तों, दुनिया की सबसे चमत्कारी चीजों में से एक इस पत्थर को, यानी कि फिटकरी को माना जाता है और यहाँ तक कि कई जगहों पर तो इसे संजीवनी बूटी से भी कंपेयर किया जाता है और इसे पारस पत्थर भी कहा जाता है, यानी कि यह बहुत कम की चीज है, इसलिए कुछ लोग इसे इस्तेमाल भी करते हैं। लेकिन आज भी बहुत से लोग हैं जो इसके फायदों के बारे में नहीं जानते हैं। तो आज हम इस वीडियो में आपको फिटकरी के 10 अमेजिंग साइंटिफिक बेनिफिट्स के बारे में बताने वाले हैं और आप सुनकर हैरान रह जाएँगे कि इतनी सारी चीजें सिर्फ यह 20 रुपये का पत्थर कर सकता है और आप इसे आज से ही अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लेंगे। एक, डार्क अंडर आर्म्स के लिए दोस्तों, अगर आपकी अंडर आर्म्स का कलर डार्क होता जा रहा है तो उसके लिए यह काफी ज्यादा फायदेमंद है। इसके लिए आप फिटकरी को गिला करके नहाने के बाद अपने अंडर आर्म्स पर लगा सकते हैं और ऐसा करने से यह आपके अंडर आर्म्स के कलर को नॉर्मल कर देगा, यानी कि आपके दूसरे स्किन कलर की तरह ही कर देगा। इसके अलावा यह एक नेचुरल डिओड्रेंट की तरह भी काम करता है, यानी कि अगर आपके अंडर आर्म्स में स्मेल रहती है तो आपको महंगे महंगे डिओड्रेंट इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यह दुनिया का सबसे पावरफुल डिओड्रेंट है, क्योंकि यह उन बैड बैक्टीरिया को किल करता है जिनकी वजह से हमारे अंडर आर्म्स में से स्मेल आती है। स्क्रीन की पोस्ट को टाइट करता है जिससे स्वेटिंग तो होती है लेकिन बैक्टीरिया खत्म होने की वजह से स्मेल नहीं आती। आप चाहे दुनिया का महंगे से महँगा डिओड्रेंट लगा लो, लेकिन वह आपकी बॉडी आर्डर को नहीं रोक पाएगा। यह खुशबू तो नहीं देगा लेकिन आपके शरीर में स्मेल नहीं आने देगा। दो, सनबर्न। आपने देखा होगा कई बार धूप में निकलने से स्क्रीन टैन या सनबर्न हो जाता है। ऐसे में अगर आप उसे जगह पर फिटकरी को गिला करके लगते हैं तो आप देखेंगे कि तीन दिन के अंदर ही आपको फर्क दिखने लगेगा। और इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीबायोटोबियल प्रॉपर्टी होती है, इसलिए शरीर में अगर कहीं भी कट लग जाए तो वहां पर भी आप इसे लगा सकते हैं, क्योंकि यह आपकी स्किन पर इन्फेक्शन वाले बैक्टीरिया को काम करके स्किन को हिल करने का काम भी करता है। इसके अलावा बहुत से लोगों को स्क्रीन रिलेटेड इश्यूज होते हैं, जैसे कि रैशेज या एक्जेमा वगैरह, तो उस समय भी स्क्रीन पर आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आपकी स्किन पर प्रॉब्लम ज्यादा है तो आप फिटकरी का पाउडर ले ले और उसमें थोड़ा सा नींबू का रस मिलाकर उसे अपनी स्क्रीन पर लगे, और ऐसा आपको हफ्ते में सिर्फ दो बार ही करना है। ऐसा करने पर यकीनन आपको स्क्रीन पर फर्क दिखाने लगेगा। तीन, आफ्टर शेव और पिंपल्स। इसके अलावा आप इसका इस्तेमाल आफ्टर शेव के तौर पर भी कर सकते हैं, यानी कि शेव करने के बाद भी आप इसे गिला करके अपने फेस पर लगा सकते हैं और ये एक तरीके से आफ्टर शेव की तरह भी काम करता है। और उस दौरान अगर शेव करते समय आपकी स्किन पर कोई कट भी लग जाता है तो यह उसको भी ठीक कर देता है। और अगर आपके फेस पर पिंपल्स है और आप अलग-अलग तरीके की चीज इस्तेमाल करके भी अपने फेस के पिंपल्स को ठीक नहीं कर पा रहे हैं तो आप फिटकारी का इस्तेमाल कर सकते हैं और आपके सारे फेस के पिंपल्स ठीक हो जाएँगे और आपका फेस बिल्कुल क्लियर हो जाएगा।
और अगर इससे भी ठीक ना हो तो आप एक काम कर सकते हैं कि आप फिटकरी का पाउडर ले लें और उसमें मुल्तानी मिट्टी और थोड़ा सा गुलाब जल मिला दे और फिर इस पेस्ट को आप हफ्ते में दो बार अपने चेहरे पर लगाए। ऐसा करने से आपका फेस के पिंपल्स बिल्कुल गायब हो जाएंगे। चार, ब्लैक हेड्स के लिए कई लोगों को ब्लैक हेड्स की भी प्रॉब्लम होती है और काफी ज्यादा ब्लैक हेड्स उनको हो जाते हैं। उसके लिए भी से आपको ही करना है कि फिटकरी के पाउडर में रोज वाटर मिलकर आपको लगाना है और फिर गुनगुने पानी से आपको इसे साफ करना है। और साफ करने के बाद आप देखोगे कि एक बार में ही आपके काफी सारे ब्लैक हेड्स बाहर आ जाएंगे। इसके अलावा ज्यादातर लेडीज वैक्सिंग और थ्रेडिंग काफी ज्यादा करवाती है, तो ध्यान रहे कि वैक्सिंग और थ्रेडिंग करवाने के बाद भी आप इसका इस्तेमाल जरूर करें। पांच, खांसी। इसके अलावा जिन लोगों को बहुत पुरानी खांसी है या गले में हमेशा दिक्कत रहती है तो वह एक गिलास में गुनगुना पानी ले और उसमें फिटकरी का पाउडर डाल दे और थोड़ा सा सेंधा नमक डाल दे और इस पानी से गरारा करें। ऐसे करने पर गले से जुड़ी कोई भी समस्या आपकी ठीक हो सकती है। पुरानी से पुरानी खांसी भी इससे ठीक हो जाती है। अच्छा, मसूदे। अब बात करते हैं आपके मसूड़े की। आपके पूरे मुंह और मसूड़े की देखभाल करने के लिए यह सबसे फायदेमंद चीज है। अगर आपके मुंह से स्मेल आती है, गुम्स में ब्लीडिंग होती है, सेंसिटिविटी का इशू हो, तो आप इसे एक चुटकी पानी में डालकर इसे अच्छे से घोलकर उससे कुल्ला कर सकते हैं। जिन्हें अल्सर की प्रॉब्लम हो वो एक चम्मच शहद में इसे एक चुटकी मिला लें और इसका जो पेस्ट बनेगा उसे अच्छे से उसे जगह पर मसाज कीजिए और आप देखेंगे कि एक दो बार इस्तेमाल से ही आपको काफी बेहतरीन रिजल्ट मिलेंगे। और दांतों के लिए तो यह एक तरह का वरदान है। आप इसका एक चुटकी पाउडर लेकर एक चुटकी सेंधा नमक इसमें मिला सकते हैं। आप चाहे तो अपने टूथपेस्ट पर इसके पाउडर को एक चुटकी डाल सकते हैं और उससे ब्रश कर सकते हैं और ऐसा करने से आपके दांतों में कीड़े भी नहीं लगेंगे और आपके दांत मजबूत रहेंगे। सात, एडिया। यह आपकी एडियो के लिए भी वरदान है। बहुत से लोगों की एड़ियां फट जाती है, खासकर सर्दियों में काफी लोगों के साथ ऐसा होता है, तो आप इसे अच्छे से अपनी एडियो पर रब कर सकते हैं। थोड़ी देर रखकर फिर आप उसे वॉश कर सकते हैं। और अगर एडिया बहुत ज्यादा फटी है तो इसका पेस्ट बनाकर इसे अपनी एडियो पर लगाइए, तो इससे आपकी फटी एडियां भी ठीक हो जाती हैं, क्योंकि यह स्किन को हिल करता है और डेड स्किन को रिमूव करता है। आठ, इंटीमेट वॉश। आजकल बाजार में काफी महंगे महंगे इंटीमेट वॉश होते हैं, खासकर लेडीज इनका इस्तेमाल करती है। अपने प्राइवेट पार्ट को इन्फेक्शन से बचने के लिए आप अपने प्राइवेट एरिया को फिटकरी के पानी से वॉश करके देखिए, आपको कभी भी इन्फेक्शन नहीं होगा। ऐसे लोग जिनको यूटीआई काफी ज्यादा होता है या फिर यूटीआई से जुड़ी अलग-अलग दिक्कतें जो फीमेल में होती हैं, तो अगर वह इसके पानी का रोजाना इस्तेमाल करते हैं तो उन्हें कभी किसी तरीके का इन्फेक्शन नहीं होगा। नौ, बालों के लिए अब बालों की बात करें तो अगर आपको ज्यादा डैंड्रफ होता है तो आपको इसके पानी से अपने सर को धोना चाहिए, या आप ऐसा नहीं कर सकते हैं तो जो आप शैम्पू इस्तेमाल करते हैं उसे शैम्पू में आप इस थोड़े से फिटकरी के पाउडर को मिक्स कर लें और अपने बालों को धोएं और आप देखेंगे कि आपका डैंड्रफ कुछ ही दिनों में गायब हो जाएगा। दस, पीने का पानी यह फिटकरी पानी को भी पीने लायक बना देती है। अगर आपकी आप ऐसी जगह पर हैं जहां पर आपको पानी नहीं मिल रहा है तो गंदे से गंदे पानी में भी 10 लीटर पानी में आपको सिर्फ 10 ग्राम फिटकरी डालनी है और कुछ ही देर में आप देखेंगे कि पानी में जितनी भी गंदगी है वह नीचे बैठ जाएगी। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से काफी कुछ जानने को मिला होगा, तो हमें अपनी अपनी राय comment करके जरूर बताएंगे। इसके अलावा अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे और आप ऐसी ही और भी एंटरटेनिंग वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल Gyani-Ji Health को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको लगातार हमारे चैनल से जुड़े सभी अपडेट्स मिलते रहे। तब तक के लिए धन्यवाद।